अस्सलाम वालेकुम viewers and welcome back to my channel. उम्मीद करता हूँ सब लोग ठीक ठाक होंगे। जैसा कि आपको पता है कि हमारी जो है एक सीरीज़ चल रही है जिसके अंदर हम लोग जो है वो डेली बेसिस के ऊपर ये देखते हैं कि किस तरीके से हम लोग जो है वो थर्टी टू fifty pips निकाल सकें इन अ सिंगल ट्रेड में। तो रिक्वेस्ट ये है कि वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि उसका फ़ायदा ये है कि आप लोगों को मैं वो प्लस पॉइंट बताने वाला हूँ जो आप लोगों को जो है वो आप लोग देखते भी होंगे लेकिन आप लोग उसको जो है वो अप्लाई नहीं करते होंगे एट अ सेम टाइम के अंदर। मेरे बात हमेशा याद रखिएगा कि कोई भी बिज़नेस हो या कोई भी आप लोग जो है वो काम कर रहे हो तो उसको जितना सिंपल रखेंगे आप लोगों के लिए उतना फ़ायदेमंद होगा। क्योंकि बहुत सारे ट्रेडर्स ज़्यादा मार्केट के अंदर जो न्यू आ रहे हैं, जो सीखना चाह रहे हैं, वो बहुत काम ये ख़राब करते हैं कि सबसे पहले वो सारी चीज़ें सीखते हैं और फिर उन सभी चीज़ों को जो है वो मिक्सअप करते हैं और फिर बाद में end of the day revenge trading के अंदर जो है वो अपना लॉस कर देते हैं। तो बात को मैं थोड़ा सिंपल करूँगा। रिक्वेस्ट सिर्फ ये है कि सबसे पहले आप लोग मेरे चैनल को जो है वो सब्सक्राइब करें अगर आप लोग चैनल पर न्यू हैं, वीडियो को लाइक करें ताकि आने वाली मज़ीद वीडियोस के अंदर हम आपको इस तरह की इन्फॉर्मेशन जो है वो प्रोवाइड कर सकें। ये बेसिकली सीरीज़ का थर्ड पार्ट है, बाकी दो वीडियोस का लिंक जो है ऊपर आपको आई बटन में शो हो जाएगा। आप लोगों के सामने यहाँ पर मैंने कुछ लाइन्स मार्क की हुई हैं। लाइन्स में आप लोगों को क्या शो हो रहा है कि मार्केट जो है वो एक ट्रेंड लाइन के बेस के ऊपर चल रही है। फोर आवर टाइम फ्रेम है, कोई बड़ा चौड़ा काम भी नहीं है, ठीक है। फोर आवर टाइम फ्रेम है। मार्केट क्या करती है जी, अपनी ट्रेंड लाइन को ब्रेक करती है और मार्केट जो है वो वहाँ से डाउन चली जाती है। तो आप लोग क्या कर सकते हैं, सिंपल वर्ड्स के अंदर यहाँ पर जो है वो सेल कर सकते हैं। क्लियर है पहली चीज़। अगर हम बात करें बाई ट्रेड की तो बाई ट्रेड में क्या होता है जी, मार्केट जो है वो यहाँ से बाय कर सकते हैं, लेकिन होता क्या है जी, मार्केट वहाँ से रिवर्स हो जाती है तो आप लोगों को लॉस होगा। एक न्यू चीज़ क्यों बताई है मैंने आपको, क्योंकि ये हमारे पास एक फेक आउट है, ठीक हो गया जी। और फेक आउट मोस्टली होते हैं क्योंकि मार्केट के अंदर जो है वो बैंक्स ट्रेड कर रहे हैं, मार्केट के अंदर जो है वो लिक्विडिटी जनरेट हो रही है, मार्केट के अंदर जो है बहुत सारे लोग ऐसे बैठे हुए हैं जिनका पैसा आप लोगों से लिया जाता है और आप लोगों का पैसा उनको दिया जाता है। कीप it simple, clear है जी। अब यहाँ पर हमारे पास बाय की ट्रेड देखें, यहाँ पर लॉस हुआ, हमें बाय पे ट्रेड किया, उसके बाद मार्केट में जो है मार्केट ने इसको ब्रेकआउट किया, फिर यहाँ पे मार्केट ने थोड़ी रेंज की, रेंज करने के बाद परफेक्टली मार्केट एक न्यू ट्रेंड लाइन की बेस के ऊपर यहाँ पर वर्क कर रही है। और फिर होता क्या है, मार्केट इसको ब्रेक करती है, सेल होता है, फिर रिटेस्ट होता है, then market जो है वो इस तरीके से डाउन साइड पे, ठीक है। ये तो एक कॉमन सेंस की बात है, ये आप लोग प्राइस एक्शन समझते भी होंगे। अब यहाँ पर हम लोग किस तरीके से ट्रेड करते हैं या आप लोग किस तरीके से इसके अंदर मार खाते हैं वो मैं आपको बताता हूँ। देखें, अब इसके पीछे की जो सिंपल कहानी है मैं आपको वो समझाना चाहूँगा कि जिस पे इसके ऊपर हम लोग जो है वो ट्रेड करेंगे और हम लोग जो है इसके ऊपर प्रॉफिट लेंगे। सबसे पहले आप लोग मेरी ट्रेड देख लें, आप लोगों के सामने ट्रेड चल रही है, मैंने सेल भी किया हुआ है, मैंने बाय भी किया हुआ है और मेरी दो बाय की ट्रेड चल रही है और एक सेल की चल रही है। ऊपर से मैंने यहाँ से सेल किया हुआ है आप लोगों के सामने, अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा खासा जो है प्रॉफिट चल रहा है। अब यहाँ पर टेक्निकल हमने क्या समझना है, तो हम सबसे पहले जो है क्या करते हैं जी, डेली के टाइम फ्रेम में जाते हैं। जितना हायर टाइम फ्रेम में आप लोग जाएंगे उतना आप लोगों के लिए समझने में आसानी होगी। अब हमारे पास जो है ये सपोर्ट है जी, क्लियर। अब हमारे पास जो है वो ये एक रेजिस्टेंस है, या इसको अब थी कह सकते हैं आप उसको, ठीक है। तो हम लोगों ने अपनी पिछली वीडियोस के अंदर यहाँ पर सेलिंग की थी, अल्हम्दुलिल्लाह हंड्रेड pips यहाँ से निकाल लिया था। बेसिकली यहाँ से ढाई सौ पे मार्केट गिरी है, लेकिन हम लोगों ने यहाँ से हंड्रेड pips लिया अपना और हम लोग जो है आउट हो गए। क्लियर। अब हमारी स्ट्रेटजी क्या कहती है? हमारी स्ट्रेटजी ये कहती है जी कि हम लोग लेवल्स को मार्क करें, लेवल्स पर मार्केट को आने दें, वहाँ से हम लोग बाय एंड सेल करेंगे। इन बिटवीन हम लोग जो है कुछ भी ट्रेड जो है वो नहीं लेंगे। मिसाल के तौर पर ये हमारे पास एक सेल का लेवल है, ये हमारे पास एक बाय का लेवल है, यानी कि ये हमारे पास सपोर्ट है और ये हमारे पास एक रेजिस्टेंस है। तो हम लोग यहाँ पर ट्रेड करेंगे, इसके मिड में हम लोग कहीं पर ट्रेड नहीं करेंगे। क्लियर है। अब यहाँ पर आप लोगों को जो समझने वाली बात है कि जो लोग मुझसे एक दो क्वेश्चन मुझसे पूछे गए हैं कि यार लेवल किस तरीके से मार्क होते हैं, तो लेवल बेटा मार्क इस तरीके से होते हैं कि भाईजान सबसे पहले आप लोगों ने ये देखना है कहाँ से इंस्टेंटली रिजेक्शन हो रही है, यानी कि मार्केट ड्रॉप हो रही है, और कहाँ से मार्केट सेवरल टाइम जो है वो रिजेक्ट होकर यानी कि बाय सपोर्ट ले रही है और मार्केट वहाँ से जाए। तो वो हमारे पास एक सिंपल लेवल होता है, सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस, कोई लंबी चौड़ी बात नहीं है। लेकिन अगर हम इसको थोड़ा डीपली जाना चाहें फोर आवर टाइम फ्रेम के अंदर, तो यहाँ पर आप लोग समझें तो हमारे पास ये एक जोन है, ठीक है जी, ये हमारे पास है जी एक सप्लाई जोन, फिर हमारे पास है जी ये वाला एक सप्लाई जोन, ठीक है, फिर हमारे पास जो है वो यहाँ से ऊपर की जानिब जो है ये वाला भी है, ठीक है, ये वाला। क्लियर है। तो बताने का मकसद ये है कि जहाँ से मार्केट इंस्टेंटली ड्रॉप हो after range, that means उसे कि मार्केट वो का हमारा वो जो है सप्लाई है, और अगर डाउन साइड की तरफ बात करें तो वो हमारे पास डिमांड है। क्लियर हो गया बात, क्लियर। अगर आप लोगों को सप्लाई एंड डिमांड की समझ नहीं आ रही तो आप लोगों से रिक्वेस्ट ये है कि वो आप लोग यूट्यूब के ऊपर सर्च कर सकते हैं, सिंपल वर्ड्स के अंदर आपको मिल जाएगा, कोई लंबा चौड़ा काम नहीं है, ठीक है। अब हम लोग जो है जो मेन टॉपिक के पास सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस जो हमारी स्ट्रेटजी है वो क्या कहती है, ये हमारे पास मिसाल के तौर पर एक रेजिस्टेंस है, ये हमारे पास जो है एक सपोर्ट है। अब एज अ न्यू ट्रेडर यहाँ पर आप लोग क्या समझते हैं? सबसे पहले आप लोग ये समझते हैं कि मार्केट जो है वो इस तरीके से इस रेंज के दरमियान में घूम रही है, सेंटर में इस तरह भी करेगी, हाई लो बनाती जाएगी, फिर यहाँ से रिजेक्शन खाएगी, ठीक है। ये तो हमारे पास एक लाइन चार्ट में समझ में आ रही है, क्लियर हो गया। अब न्यू ट्रेडर हमारे पास यहाँ पे क्या करता है जी, वो यहाँ से बाय करेगा और यहाँ से सेल करेगा, जो बिल्कुल फ्रेश होगा, क्योंकि उसको लगता है कि मार्केट इतना बड़ा बाय साइड की तरफ मूव दे चुकी हुई है तो हो सकता है कि मार्केट मज़ीद ऊपर जाए, ठीक है। पहले यहाँ पे गलती ये होती है। फिर उससे थोड़ा जो एडवांस लेवल पे आता है वो क्या समझता है, वो कहता है जी ये हमारे पास रेजिस्टेंस है, ये हमारे पास सपोर्ट है, तो रेजिस्टेंस पे हम लोग सेल करेंगे और सपोर्ट पे हम लोग बाय करेंगे। लेकिन होता क्या है, mostly most of the time market जो है होता ऐसा है कि इस तरीके से मूव दे जाती है, समझ बात को। तो what is this, this is called fake out, ठीक है। जैसा मैंने आपको ट्रेंड लाइन में बताया था कि ट्रेंड लाइन में मार्केट जो है वो आती है और आने के बाद जो है वो एक फेक आउट दे देती है, जैसा कि ये वाली थी, ठीक है। ये हमारे पास एक फेक आउट है, समझ रहे बात को। तो ये एक सिंपल चीज़ है, ये सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस के ऊपर वर्क करती है और ये वर्क करती है जी हर पैटर्न के ऊपर, सपोर्ट रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन दोनों के ऊपर वर्क करेगी, ठीक है। अब यहाँ पर हम लोग ट्रेड किस तरीके से करते हैं। अब यहाँ पर जो प्लस पॉइंट है वो हमने ये समझना है कि भाई मेरे कि हमारा स्ट्रक्चर हमें क्या बता रहा है और हमारा टोटल ओवरऑल हाई टाइम क्या बता रहा है। जिस चीज़ की आपको समझ नहीं लग रही है आप लोग उसको नोट कर लें, मुझे जो है वीडियो के कमेंट में पूछ लें या मुझे व्हाट्सअप कर दें, मैं आपको जो है वो सारी बात समझा दूंगा। लेकिन जितना हो सके मैं आपको वो बता रहा हूँ जो मेरा एक्सपीरियंस है, ठीक है। अब होता क्या है जी, मार्केट यहाँ से सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस पर चल रही है। अब हम क्या करते हैं जी, यहाँ से बाय किया हुआ है हमने, ठीक है। अब हमारा जो पिछली ट्रेड थी उसमें हमने यहाँ पर सेलिंग की थी, ठीक है। ऐसे हमने कहा था कि जी यहाँ पर मार्केट जो है वो आएगी तो हम लोग सेल करेंगे और मार्केट यहाँ पर आके नीचे गिरी, हम लोगों ने प्रॉफिट टेकिंग अपनी की। अब मैं एक्सपेक्ट ये करता हूँ कि अगर मार्केट ने इस वाली रेंज को ब्रेकआउट करना है तो उसके लिए ज़रूरी है कि मार्केट यहाँ पर आने के बाद कुछ इस तरीके से रेंज करने के बाद एक छोटा सा हमें फेक आउट देने के बाद then इस तरीके से ये पैटर्न बनाए। क्लियर है जी। ये हमारे पास फर्स्ट प्रायोरिटी होनी चाहिए अगर आपकी रेंज ब्रेक होगी। ये हर टाइम फ्रेम में वर्क करता है। अगर आप लंदन स्ट्रेटजी भी यूज़ कर रहे हैं ना जो मैंने आपको बताई हुई है, तो उसके अंदर भी सेम यही चीज़ वर्क करती है, ठीक है जी। आपको पाँच मिनट में टाइम में भी मिलेगा, वन मिनट में भी मिलेगा, मंथली में भी मिलेगा, डेली में भी मिलेगा। फ्रेम में अगर आप लोगों के सामने इस तरह की कोई रेंज शो हो रही है तो मेरा भाई आप लोगों के सामने ये एक अच्छा वैलिड पॉइंट होता है कि आप लोग उससे बाय एंड सेल करें, ठीक हो गया। बशर्तिया ये कि इससे नीचे हमारे पास क्या है, क्या ये आया बाय का ट्रेंड है, ठीक है, या आया ये एक सेल का ट्रेंड है, ठीक है जी। ऐसे आप लोगों ने इसके ऊपर फोकस करना है जहां से आप लोग मार खाते हैं, ठीक हो गया जी, जहां से आप लोगों को चीज़ें पता नहीं होती। मिसाल के तौर पर हमारे पास है जी बाय का ट्रेंड, क्योंकि हमारे पास अभी करंटली जो है वो बाय का ट्रेंड चल रहा है। मैं इसको डेली के टाइम फ्रेम में ले जाता हूँ। डेली के टाइम फ्रेम में आप लोग देख सकते हैं कि ये हमारे पास एक सपोर्ट है जी और ये हमारे पास एक रेजिस्टेंस है जी, ठीक है। ये हमारे पास एक बाय का ट्रेंड है। अब देख रहे हैं आप लोगों को चीज़ें वाज़ेह हो रही हैं कि ये हमारे पास एक बाय का ट्रेंड है। वीडियो थोड़ी लंबी ज़रूर है लेकिन आप लोगों को वर्थ वाली वीडियो मिलेगी मेरा भाई, इंशाल्लाह आपको समझ में आएगी चीज़ें। ना समझ में आए मुझसे पूछिएगा ज़रूर, ठीक है। अब ये हमारे पास एक बाय का ट्रेंड है, ऑब्वियसली बात है। अब मार्केट यहाँ पे क्या करती है जी, ये रेंज कर रही है। तो रेंज से मुराद ये होता है कि मार्केट अपने आप को तैयार कर रही होती है कि मैंने भाई एक डायरेक्शन पकड़नी है, तो काइंडली अपने आप को तैयार कर लें। तो जितना मार्केट जितनी देर इस रेंज के अंदर है उससे ज़्यादा ब्रेकआउट मार्केट जो है वो देगी, जैसा कि यहाँ पर देखने को मिला है। हर वीडियो के अंदर मैं ये मैं सेम चीज़ बताता हूँ, सेम चीज़ें रिपीट करता हूँ। अब यहाँ पर एक न्यू चीज़ हमारे पास क्या आती है जी, ये वाली।
ठीक है जी, हमारे पास फेक आउट हो गया। बहुत सारे लोग यहाँ पर बाय करके बैठे हुए हैं। मिसाल के तौर पर मैं यहाँ से जो हूँ बाय किया हुआ है। अब मेरा एस एल जो है वो लोअर टाइम फ्रेम के हिसाब से इस वाले कैंडल के नीचे है जी, ठीक है। मेरा टाइम स्टॉप लॉस जो है इस वाले कैंडल के नीचे है। अब मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि यार अगर मेरा एस एल फोर चार सौ पिप का है, मिसाल के तौर पर चार सौ पिप का है, तो मेरा इससे डबल होना चाहिए, वन we to होना चाहिए ना, ऑब्वियसली बात। तो मेरा टारगेट जो है वो यहाँ पर होना चाहिए जी तकरीबन कोई हाँ अस्सी के पिप, आठ सौ पिप, ठीक है, यहाँ तक होना चाहिए, ठीक हो गया। लेकिन मार्केट क्या करती है जी, मार्केट आपको ऊपर की तरफ तो जाती है, लेकिन उसके बाद मार्केट जो है वो रिजेक्शन हो जाती है। अब इसको हमने कैसे डील करना है ये चीज़ें समझनी, ये आपको हर चीज़ों के अंदर जो है वो मिलेगी। आप लोग इसके ऊपर वर्क करेंगे तो इंशाल्लाह आप लोगों को जो है वो अच्छा खासा प्रॉफिट मिलेगा। फिफ्टी pips तो दूर की बात, आप लोग पाँच पाँच सौ छः छः सौ pips जो है वो कवर अप कर सकेंगे इंशाल्लाह, ठीक है। अब यहाँ पर होता क्या है जी, मैंने आपको क्या बताया जी इस वाली फार्म के अंदर कि मार्केट को ये कंडीशन इख्तियार करनी चाहिए, राइट। लेकिन होता क्या है जी, मार्केट यहाँ पर वो कंडीशन बिल्कुल भी जो है वो तैयार नहीं कर रही है। देखें ये क्या है, ये बिल्कुल एक छोटी सी ये हाई टाइम फ्रेम के अंदर आप लोगों के सामने ये एक कैंडल है। एक कैंडल की क्या मतलब एक रेंज होगी, ये बिल्कुल रेंज नहीं है, ये होती है रेंज सपोर्ट के ऊपर, राइट। तो अगर सपोर्ट यहाँ से ब्रेक करती तो हम लोग यहाँ से जो है वो सेल साइड की तरफ बैठते, ठीक है। जैसा कि अभी मैं आपको यहाँ पर एक ट्रेड मिली है वो बताता हूँ, ठीक है। ये आप लोग इतना एरिया यहाँ से लेकर यहाँ तक जो है वो अपने माइंड में रखें, यहाँ से यहाँ तक कि ये हाई बना है, ये लो बना है, और फिर मार्केट यहाँ से एक हायर हाई बनाया हुआ, ठीक है। तो हमारे पास क्या होता है जी, पहली हमारे पास कंफर्मेशन में आपको क्या बताई है कि मार्केट को यहाँ से इस तरह के रेंज करनी चाहिए, अदरवाइज मार्केट जो है वो यहाँ से एक फेक आउट दे के रिजेक्शन देगी। अब मैं आपको चाहूँ यहाँ पर हुआ क्या है वो बताता हूँ, ठीक हो गया जी। हमारे पास क्या है, इसको हम डिलीट करें तो हुआ क्या है जी, मार्केट ने यहाँ से तो ऊपर गई है बाई साइड की तरफ, ठीक है, यहाँ से थोड़ी सी रिजेक्शन दी है और फिर ऊपर की तरफ चली गई है, ठीक हो गया। अब ये जो ऊपर जाने के बाद मार्केट यहाँ से रिजेक्शन हुई है वापस। अब बहुत सारे लोग जो सियाने बनते हैं ना, वो क्या करते हैं, वो यहाँ पर ट्रेड नहीं करते, वो क्या करते हैं जी, support become resistance, resistance become support, सभी ने पढ़ा होगा, ठीक हो गया। तो होता क्या है जी, अब हमारे पास ये रेजिस्टेंस ब्रेक हुई है तो रेजिस्टेंस बिकम सपोर्ट बनेगी, ऑब्वियसली बात है ना। तो लोग यहाँ पर बाय करते हैं जो थोड़े से दूर से होते हैं, जिसमें थोड़ा सा पेशेंस ज़्यादा होता है, ठीक हो गया। अब वो लोग यहाँ पर बाय करते हैं और फिर मार्केट क्या करती है जी, टोटली नीचे आ जाती है यहाँ पे। क्यों? क्योंकि ये वाला एरिया टोटली पड़ा हुआ मार्केट की लिक्विडिटी है, ठीक है। अब यहाँ का एरिया फिलअप होगा, यहाँ पर सेलर्स और बायर्स फंसाए जाएंगे, स्मार्ट मनी कॉन्सेप्ट यहाँ पर बैठेगी। अब स्मार्ट मनी कॉन्सेप्ट बेसिकली है क्या, स्मार्ट मनी कॉन्सेप्ट एक समझ लें कि बैंकर बैंक्स हैं या बैंकर्स हैं या बड़े इन्वेस्टर हैं जो इंस्टेंटली आप लोगों को लिक्विडिटी जनरेट करके आप लोगों को मार्केट से निकाल कर बायर्स या सेलर्स बिठाते हैं और फिर वहाँ से मार्केट जो है वो शूट कर जाती है, ठीक है। एक मौका स्मार्ट मनी कॉन्सेप्ट आपको ज़रूर देती है रिटेलर को कि यार आप लोग यहाँ से बैठिएगा, ठीक हो गया।
अब ये वाला एरिया हमारे पास खाली था, हुआ क्या जी, मार्केट यहाँ पर आने के बजाय, बाय करने के बजाय मार्केट जो है वो इस वाले एरिया को फिलअप करती है first of all, then market यहाँ से बाय करती है। अगर बाय नहीं भी होगा तो मार्केट कम से कम आपको इस वाले एरिया तक आएगी, उसके बाद यहाँ पर कंटिन्यूशन आए तो फिर हमारे पास ये ये फेक आउट है इन सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस के ऊपर। क्लियर है, समझ हो गया जी। अब हम क्या करते हैं जी, हम अब इसको थोड़ा अपने चार्ट पैटर्न के ऊपर समझते हैं, ठीक है। चार्ट पैटर्न के ऊपर आपके सामने बिल्कुल टेक्निकली क्या हुआ है कि मार्केट यहाँ से बाय गई है, उसके बाद मार्केट यहाँ से सेल की तरफ गिरी है। अगर आप लोग यहाँ पर एज अ न्यू बंदे थे तो जैसा कि मैंने भी यहाँ पर ट्रेड की थी फॉर बाय साइड की, ट्राई किया था कि यार हो सकता है कि मार्केट यहाँ से ऊपर की तरफ जाए, लेकिन होता क्या है, मार्केट यहाँ पर हमारा एस एल हिट कर देती है। और ये हमने क्यों ट्रेड की थी, क्योंकि हमारे पास ऊपर की जानिब से ऑलरेडी इस वाले जोन से ट्रेड चल रही है फॉर सेल साइड की, और ये तकरीबन जो है वो हज़ार पिप जो है वो नीचे गिर चुकी हुई है, ठीक हो गया। तो अब यहाँ पर आप लोग समझ लें, हमारी बात आती है हमारे लेवल्स के ऊपर। तो मैंने आपको ये बताया है कि ये वाला एरिया हमारे पास फिर मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है, जहाँ से मार्केट आपको किसी टाइम रिजेक्शन दे सकती है। अब हमने यहाँ पर एरिया कैसे फाइंड करना है, हमारे पास ये वाला एरिया है इतना, तो ये हमारे पास एक डिमांड जोन है जहाँ से मार्केट जो है वो थोड़ी रेंज की है। रेंज करने के बाद मार्केट जो है वो यहाँ से इंस्टेंटली बुलिश साइड की तरफ जो है वो जा चुकी हुई है। तो हमारे पास ये वाला एरिया है, ये हमारे पास एक टेक्निकली सपोर्ट भी बन रही है। अगर आप पीछे की जानिब जाएँ तो ये भी सपोर्ट है, ये भी सपोर्ट है, ये भी सपोर्ट है, समझ रहे बात को। तो ये भी हमारे पास सपोर्ट है। तो मार्केट इस वाले एरिए से कहीं से भी जो है वो बाय साइड की तरफ जा सकती है। अब इसको कंफर्म कैसे करना है, वो शॉर्ट टाइम फ्रेम में जाके हमें कंफर्म होता है। मिसाल के तौर पर मैं इसको जो हूँ रिमूव करता हूँ। अब मैं इसको जो हूँ वन आवर टाइम फ्रेम में चले जाता हूँ। तो वन आवर टाइम फ्रेम में मेरे पास क्या शो हो रहा है जी कि मार्केट क्या करती है जी। अब मिसाल के तौर पर हमारे पास ये वाला एक जो है वो लेवल है। अब होता क्या है जी, मार्केट के अंदर आप लोगों के सामने ये भी एक पैटर्न है, ठीक है। मैं आप लोगों को जो वो पाँच सेकंड देता हूँ, आपने मुझे बताना है कि ये कौन सा पैटर्न है, ठीक हो गया। ये हमारे पास है जी हेड एंड शोल्डर पैटर्न, समझ रहे बात को। तो जहां पर मार्केट इस तरीके से फॉर्मिंग करती है, that means to से कि मार्केट वहां से बुलिश जा सकती है। और मेरी यहाँ पे ट्रेड चल रही है बाय साइड की, आप लोगों के सामने जो है वो ए, मेरे टारगेट स्टॉप लॉस लगा हुआ है कि ये मेरे ब्रेक इवन ट्रेड है, मैंने यहाँ पे जो है वो टारगेट लिया हुआ है। हो सकता है कि मार्केट यहाँ से सेल की तरफ गिरे, लेकिन मेरा ऑलरेडी जो है वो ट्रेड चल रही है। तो कॉमन सेंस की बात यह कि आप लोगों ने कंफर्मेशन कैसे करनी है कि स्ट्रक्चर को प्रिंट होने दें, जितना मार्केट आप लोगों को one hour two hour four hour में सपोर्ट बनाने दें कि मार्केट आप लोगों को यहाँ से बाय करेगी या सेल करेगी। अब अब लोग यहाँ पर ये भी कहेंगे, देखें कि ये वाला एरिया ये हमारे पास वन आवर टाइम फ्रेम में फिर ये भी एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न है, ठीक है ना। तो ये भी एक ही समझ लें कि ये राइट शोल्डर है, ये हेड शोल्डर है, ये फलां फलां, ठीक है ना। तो ये भी एक है। लेकिन होता क्या है कि मार्केट जो है वो यहाँ से सडनली रिजेक्शन हो जाती है, क्यों होती है? अब इसके पीछे भी आपको मैंने रीज़न सारी समझा दी हुई है कि मार्केट के अंदर हमेशा अपना स्ट्रक्चर पहले कंप्लीट होता है, फिर उसके बाद जो है मार्केट आप लोगों को नेक्स्ट मूव करवाती है। आप लोगों के सामने ये एक ट्रेंड लाइन भी है जहां से मार्केट ने इसको ब्रेकआउट दिया, फिर परफेक्टली रीटेस्ट किया, फिर मार्केट जो है वो नीचे की तरफ आई। अब यह पहला ड्रॉप है, देखें साइकोलॉजी समझें, पहला ड्रॉप है मार्केट ने दिया, ड्रॉप देने के बाद मार्केट जो है वो लोगों ने ऐसे बाय किया कि यार ये हमारे पास सपोर्ट बिकम रेजिस्टेंस है, this one area, ठीक है जी, सपोर्ट बिकम रेजिस्टेंस है, मार्केट इस वाले जोन से बाय करेंगे। लोगों ने बाय किया, मार्केट ऊपर की तरफ गई। फिर होता क्या है जी, मार्केट सडनली एक नया डिप देती है। तो ये हमारे पास क्या होगा, इतना एरिया, ये हमारे पास एक लिक्विडिटी होगी, ठीक है। अब हो सकता है कि मार्केट यहाँ से बुलिश की तरफ जो है वो जाए, समझ रहे बात को। तो सारी चीज़ें एक को रिलेशन में है। अब हम लोग यहाँ पर ट्रेड कैसे करते हैं वो समझें। देखिए मैंने आप लोगों को डेली के टाइम फ्रेम में क्या बताया हुआ था कि ये हमारे पास जो है वो एक रेजिस्टेंस एरिया है, ठीक है जी। अब होता क्या है जी, मार्केट ऊपर की तरफ जाती है और मैंने आपको बताया कि पीछे का एरिया क्लियर होना बहुत ज़रूरी है और यहाँ पर बिल्कुल कुछ भी नहीं था। हम लोग फोर आवर में गए हुए थे, फोर आवर टाइम फ्रेम में हमारे पास जो है वो एक हायर हाई लोअर लो बन रहा था। ये देखें यहाँ से लेकर ये हायर हाई है, लोअर लो है, ये हायर हाई है, ठीक है। तो ये हमारे पास हायर हाई है, फिर उसके बाद मार्केट जो है वो यहाँ पे लोअर लो बनाती है। अब मैंने यहाँ पे ट्रेड कैसे ली, मैंने अपने व्हाट्सएप चैनल के अंदर बताया हुआ है। तो मैंने ट्रेड कैसे लिया है कि मैंने जो है वो ये वाला एक जोन मार्क किया है, ठीक है। ये हमारे पास फर्स्ट फर्स्ट जो है वो सपोर्ट है, आफ्टर रेजिस्टेंस ब्रेक हमारे पास ये फर्स्ट सपोर्ट है फोर आवर की, जहां पर मार्केट ने एक छोटा सा रिजेक्शन लिया है। फिर मैंने क्या देखा जी, फोर आवर की एक पूरी की पूरी कैंडल जो है वो इस तरीके से डोजी जो है वो बनी है। अब अब आप हर कैंडल डोजी के ऊपर ट्रेड मत कीजिए कि आप लोग सिर्फ देखा कीजिए कि स्ट्रक्चर हमें क्या बता रहा है। अब मैंने यहाँ पर बिल्कुल प्रॉपर वे में बताया था कि ये हमारे पास एक दो तीन चार कैंडल्स बन चुकी हुई हैं, ये हमारे पास जो है वो एक लिक्विडिटी एरिया है which is this one, ठीक है, क्योंकि मार्केट ने यहाँ पे एक विक दिया प्रॉपर तरीके से, पूरी तरीके से इसको जो है वो टेस्ट वगैरह किया है, ठीक है। रीटेस्ट करने के बाद मार्केट क्या करती है जी, नीचे की तरफ आती है और फोर आवर की कैंडल जो है वो बेरिश क्लोज करती है, this one, ठीक है, this one. तो ये हमारे पास फोर आवर की एक बेरिश कैंडल क्लोज हुई है, हैवीली बेरिश। अब यहाँ पर क्या होता है, या तो मार्केट जो है वो नीचे आती है पहले, एक लिक्विडिटी देने के बाद फिर ऊपर जाती है, लेकिन मार्केट ने क्या किया, यहाँ पर एक छोटी सी बनाई अपनी विक और उसके बाद मार्केट जो है वो यहाँ से डाउन की तरफ चलेगी। तो मैंने ये देखा कि हमारे पास मेन मेन चीज़ें क्या है कि मार्केट जो यहाँ से पहला एक हायर हाई बना के हायर हाई बनाया, लोअर लो बनाया एक, उसके बाद लोअर हाई बनाया, यानी कि इसके ऊपर क्लोजिंग नहीं दी। फिर हमारे पास ये वाली एक न्यू रेंज स्टार्ट हो जाती है, सपोर्ट बिकम रेजिस्टेंस। तो हमारी स्ट्रेटजी क्या कहती है जी, हम लोग जो है इसके अंदर ट्रेड नहीं करते, हम लोग जो है इसके नीचे ट्रेड करते हैं, ठीक है ना, ब्रेक होने के बाद। तो मैंने सिंपली यहाँ से जो है वो ट्रेड किया इस तरीके से, अगर मैं वन आवर में चले जाऊं तो वन आवर के अंदर मैंने ये देखा है कि मार्केट की आप लोगों के सामने वन आवर की कैंडल बिल्कुल जो है वो बेरिश क्लोज हुई है और मेरा स्टॉप लॉस जो है फिर इस वाली रेंज के ऊपर था which is round about one hundred thirty pips, ठीक है। और मेरा टारगेट जो है फिर मिनिमम इस वाले रेंज था which is round about two hundred fifty pips, ठीक है। तो मेरा ये प्लस पॉइंट था। जैसे ही मार्केट ने नीचे क्लोजिंग दी मैंने इसको किया ब्रेक इवन और अब मार्केट में अभी भी स्टिल जो है वो मैं एंट्री पर हूँ और मेरा टारगेट जो है वो स्टिल अभी भी कंटिन्यू है। तो हो सकता है कि मैं इसके अंदर मजीद फॉर लॉन्ग टर्म भी बैठूँ, ठीक हो गया। तो ये चीज़ें सारी मेरा भाई ये बताती हैं हमें कि भाई स्ट्रक्चर हमें क्या बता रहा है। अब आप लोग ये समझें कि ये हमारे पास एक proper higher high lower low higher high lower low lower high, फिर lower low break of structure हुआ, यहाँ पे ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर हुआ, फिर उसके बाद मार्केट ने एक हायर हाई बनाई क्योंकि ये फिर रीटेस्ट होता है फिर, ठीक है। फिर मेरे पास ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर हुआ, ठीक है। अब हमारे पास ये हायर हाई है तो हम लोग देखेंगे कि मार्केट इस वाले जोन से हमारे पास क्या रिजेक्शन दे रही है। अगर तो मार्केट इस वाले जोन से हमारे पास रिजेक्शन देती है, थोड़ा सा ऊपर जाती है and then it will be continue to the round down side. Otherwise हो सकता है कि मार्केट जो है वो यहाँ से बुलिश की तरफ निकल जाए। तो अगर आप लोगों ने बाय करना है तो मेरा भाई इस वाले जोन के ऊपर करना है, इस वाले जोन के नीचे आप लोगों ने बिल्कुल बाय नहीं करना। हाँ, हो सकता है कि मार्केट जो है वो यहाँ पर आए, आप लोगों को सेलिंग मिल सकती है इस वाले, क्योंकि this one is a fresh area of resistance और हमारे पास जो है ये पीछे की तरफ भी है, अच्छी खासी रेजिस्टेंस है। तो हो सकता है कि मार्केट को यहाँ पर आप लोग जो है वो सेल साइड की तरफ देखें क्योंकि मार्केट इंस्टेंटली यहाँ पर ड्रॉप हुई है। तो ये फ्रेश एरिया होगा तो आप लोगों को हंड्रेड pips यहाँ से ईजिली मिल जाएंगे। तो यहाँ पर सेलिंग देखिएगा और बाइंग जो है वो आप लोग ऑलरेडी मैं बताऊँगा कि आप लोग जो है वो इस वाले जोन से, यानी कि तकरीबन कोई तेईस सौ का जोन है जहाँ से आप लोग इसको बाय कर सकते हैं। अदरवाइज आप लोग सेल वगैरह ना कीजिएगा। तो स्ट्रक्चर को समझें, स्ट्रक्चर टेल्स you everything, ठीक हो गया। तो ये थी सिंपल सी एक मेरी स्ट्रेटजी है। मैं यहाँ से बाय एंड सेल करता हूँ, ईच एंड एवरीथिंग आपको बताता रहता हूँ अपने व्हाट्सएप चैनल के अंदर। अगर आप इस चैनल के ऊपर न्यू हैं तो मेरा भाई मेरा व्हाट्सएप भी आप लोग जो है वो ज्वाइन करें। आप लोग जो है जो चीज़ समझ में नहीं लग रही उसका भी जो आप मेरे से पूछें। जितना आप लोग मार्केट को टाइम देंगे, स्ट्रक्चर को समझेंगे, सिंपल रखेंगे तो आप लोगों को समझ में आती रहेगी। मिसाल के तौर पर मैंने आपको बताया कि फोर आवर टाइम फ्रेम में हमारे पास जो है ये ट्रेंड लाइन है, तो आप लोगों के सामने ये ट्रेंड लाइन ब्रेक हुआ, रिटेस्ट हुआ, मार्केट ने एक सेल गिरा, फिर इस तरीके से मार्केट जो है वो ये वाला इस तरह हुआ, फलां फलां, ठीक है ना। तो ये सिंपल है, कोई मतलब लंबा चौड़ा काम नहीं। सिर्फ आप लोगों ने देखना ये है कि यहाँ पर पीछे से क्या हमारे पास शो कर रहा है, ठीक हो गया। मैंने आपको बताया पीछे से हमारे पास बुलिश का ट्रेंड है, तो मार्केट जो है वो यहाँ पर एक प्रॉपर तरीके से जो है वो एक स्ट्रक्चर फॉर्म करते हुए चल रही है। तो ये हमारे पास रेंज है, ये हमारे पास फेक आउट है। हो सकता है कि अगर तो मार्केट ने ये फेक आउट दिया, यानी कि ये आज तक का हाई है वो टू फोर सेवन नाइन, तो हो सकता है कि मार्केट जो है मजीद इस तरीके से यहाँ पर रेंज करे, ठीक हो गया।